तो सेकेंडरी सोर्सेज का हमेशा एक डेफिनेट स्टार्ट और एक डेफिनेट एंड होना चाहिए and it should be based on a trigger. तो ऐसे में मैंने क्या क्या बुक्स यूज़ की थी वो मैं आपको बताता हूँ। मैथमेटिक्स में मैंने यूज़ की थी। हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? सो, दोस्तों, आप बहुत ज़्यादा ये क्वेरी करते हो कि सर आपने कौन सी ऐसी बुक्स की थी जिससे आपकी टॉप 50 में रैंक आई। तो टॉप 50 रैंकर्स क्या कुछ और बुक लिस्ट फॉलो करते हैं या फिर उनका बस एग्जीक्यूशन मैटर होता है? ये डाउट आप लोगों के दिमाग में आता है। तो दोस्तों, मैं आप लोगों के सामने एक सिंपल सी चीज़ बताऊंगा जो मैंने अपने ओरिएंटेशन पे सुनी थी और मेरे ओरिएंटेशन में मुझे वो बात क्यों अच्छे से समझ में आई थी वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो इसको एंड तक देखिएगा। सो, हमारे एडुकेटर्स ने हमें एक चीज़ बोली थी कि यार देखो, तुम्हारा जो मटेरियल होगा ना वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड होगा, प्राइमरी और सेकेंडरी मटेरियल। प्राइमरी मटेरियल दो तरह का होता है जो तुम्हें यूज़ करना है। एक एनसीईआरटी, सरकार की किताबें हैं, सरकार की किताबें सॉल्व नहीं करोगे तो सरकार से धोखा मिल सकता है। तो एनसीईआरटी एक आपकी प्राइमरी बुक रहेगी। उसको सॉल्व करने का बहुत सिंपल तरीका हमें सर ने बताया था कि जो भी चैप्टर तुम्हारा यहाँ पे खत्म हो रहा है उसी चैप्टर की एनसीईआरटी तुम सॉल्व कर लेना। हमारे टाइम पे दोस्तों एग्जाम्पलर प्रॉब्लम आती नहीं थी, तुम्हारे टाइम पे एग्जाम्पलर भी आती है तो तुम लोग एग्जाम्पलर भी कर सकते हो। जो स्टेट बोर्ड के बच्चे हैं उन लोगों को भी एनसीईआरटी अलग से सॉल्व करनी चाहिए। तो एनसीईआरटी एक प्राइमरी बुक है जो मैंने सबसे ज़्यादा सॉल्व की थी। दूसरे नंबर पे जो प्राइमरी बुक्स होती है वो होती है कोचिंग का मटेरियल। तो जैसे देखिए, मैं एक सिंपल सा एग्जांपल बताता हूँ आपको। ये कोचिंग का मटेरियल है जो आपको मिलता है। मैक्सिमम बच्चे किसी न किसी कोचिंग में पढ़ते हैं, कोई ना कोई स्टडी मटेरियल फॉलो करते हैं। कोचिंग का मटेरियल मतलब जो भी आपके इंस्ट्रक्टर ने दिया, अगर आप ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं और हमारे एडुकेटर या जहाँ पे भी आप पढ़ रहे हैं वो एडुकेटर आपको कोई मटेरियल दे रहे हैं तो वो आपके लिए प्राइमरी मटेरियल है। अब इन मटेरियल्स के अंदर यूजुअली बहुत सिंपल सी चीज़ होती है, इसके अंदर एक थियोरी होती है, ठीक है। थियोरी के बाद दोस्तों, मतलब जैसे ये थियोरी लिखी हुई है थोड़ी सी, ठीक है। थ्योरी के बाद आप लोगों के कुछ ये सॉल्व एग्जाम्पल्स होते हैं, ये 10-12 सॉल्व एग्जाम्पल्स होंगे जिनको कॉन्सेप्ट बिल्डर्स बोलेंगे। इन सबको सॉल्व करो और फिर एंड में ये एक्सरसाइज होती है और तीन एक्सरसाइज जनरली इसके अंदर मिलती है। एक होती है, पहली वाली एक्सरसाइज होती है कॉन्सेप्ट बिल्डर एक्सरसाइज, जिससे आपके कॉन्सेप्ट बिल्ड होते हैं, कॉन्सेप्ट एब्जॉर्ब होते हैं। सेकंड एक्सरसाइज होती है डिफरेंट तरह के क्वेश्चन, जैसे सिंगल चॉइस हो गए, मल्टीपल चॉइस हो गए, इंटीजर हो गए, मैच द कॉलम हो गए, कॉम्प्रीहेंशन हो गए, ये सब चीज़ें आप लोग को एक्सरसाइज टू में मिलती है। एक्सरसाइज थ्री के अंदर आप लोगों को पी वाई क्यूज मिलते हैं, जेई मेन और जेई एडवांस के। तो ये चीज़ हम लोग को बोला कि यार तुम्हें ये करना है और इसका होमवर्क मेंटेन करना है। जो मैंने आप लोगों को बात बोली ना, क्या टॉपर्स डिफरेंट बुक सॉल्व करते हैं या एग्जीक्यूशन मैटर होता है? यहाँ पे दोस्तों एग्जीक्यूशन मैटर होता है, क्योंकि उस क्लास के अंदर, जिस क्लास के अंदर मैं बैठा और मुझे टॉप 50 में रैंक मिली, उस क्लास में ऐसा बच्चा भी बैठा था जिसकी 5000 में भी रैंक नहीं आई। तो जब मैंने और उसने सेम चीज़ें सुनी, सेम बुक सॉल्व करी, तो फिर ऐसा क्यों हुआ? मेरा एग्जीक्यूशन शायद बेटर था। क्या एग्जीक्यूशन था? मेरा जो प्राइमरी मटेरियल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस वीडियो के पार्ट को बुक मार्क कर लो अगर कर सकते हो तो। मेरे प्राइमरी मटेरियल को मैं सॉल्व करके उसकी होमवर्क कॉपी मेंटेन करता था।
ठीक है ना। अब तुम्हें अपनी एक स्कूल की टीचर याद आ गई होंगी जो तुम्हें बोलती थी बेटा कल होमवर्क करके आना, और तुम कूल बनते थे बैक बेंचर्स हैं कि नहीं हम होमवर्क थोड़ी कर सकते हैं, हम तो कूल डूड हैं, हम होमवर्क नहीं करेंगे, होमवर्क मेंटेन नहीं करेंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको एक संस्कारी बालक बनना पड़ता है। आप लोगों को जो भी प्राइमरी मटेरियल, प्लीज़ ध्यान से सुनिए, प्राइमरी मटेरियल को सॉल्व करके उसकी होमवर्क कॉपी मेंटेन करनी है ताकि आप ये देख सकें कि जो भी आपने अटेम्प्ट किया था वो कैसे किया था। एक और इंपॉर्टेंट रीज़न होता है जिस वजह से होमवर्क हम लोग मेंटेन करते हैं। इन मटेरियल्स को, ये जैसे मान लीजिए ये पूरा का पूरा आपका कोचिंग का सेट है, इस पूरे के पूरे मटेरियल को आपको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करना है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों, मल्टीपल टाइम्स आप लोग रिवाइज करेंगे अपने प्राइमरी मटेरियल को, इस वजह से इसका होमवर्क मेंटेन होना चाहिए। इसको करने का तरीका भी बता देता हूँ। आपने जो भी क्वेश्चन किया यहाँ पे कुछ मार्क नहीं करना है आप लोगों को, कुछ भी मार्क नहीं करोगे आप लोग। यहाँ पे आंसर वांसर मार्क मत कर देना, वरना रिवीजन में तुम्हें आंसर तो दिख ही जाएंगे। आप बस ये इंपॉर्टेंट मार्क करोगे कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। फिर रिवीजन के वक्त उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पहले करो। अब उस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मान लो तुम्हें कोई क्वेश्चन नहीं आया तो तुम्हारे पास होमवर्क में अपनी होमवर्क कॉपी में उसका सोल्यूशन लिखा हुआ है जो आपको आपके टीचर ने बताया। और इस तरीके से जो रिवीजन होता है, इस तरीके से जो बेटर एग्जीक्यूशन होता है उससे रैंक आती है, जो मैं आप लोगों को बता रहा था कि इस केस में मेरा एग्जीक्यूशन बेटर था। अब बात करते हैं दोस्तों सेकेंडरी बुक्स की, या फिर एक्स्ट्रा बुक्स कौन सी होती है जो आपको यूजफुल हो सकती है। दोस्तों एक्स्ट्रा बुक्स के क्राइटेरिया होता है। हमारे टीचर ने बहुत सिंपल सी चीज़ बोली थी कि भाई तुम्हें कोई भी बुक नहीं करनी, अगर तुम्हें बुक करनी होती तो फिर हम कोचिंग मटेरियल क्यों बना रहे हैं। बट कभी-कभी क्या होता है, किसी बच्चे की कोई पर्टिकुलर चीज़ वीक रह जाती है, उस वीकनेस को दूर करने के लिए हम एक्स्ट्रा बुक सॉल्व करते हैं। मगर हर एक एक्स्ट्रा बुक का एक डेफिनेट स्टार्ट और एक डेफिनेट एंड होता है। ये चीज़ आप लोगों को समझनी है, एक डेफिनेट स्टार्ट और एक डेफिनेट एंड। डेफिनेट स्टार्ट और डेफिनेट एंड का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपको ट्रिग्नोमेट्री के अंदर सब मल्टीपल एंगल्स और मल्टीपल एंगल्स में इशू है। एस एल लोनी के अंदर एक एक्सरसाइज है सब मल्टीपल और मल्टीपल एंगल्स की, उस एक्सरसाइज को आपने किया, आपको कंफर्ट आया, आप उस एस एल लोनी में से और कुछ नहीं करेंगे। अगर आप दोस्तों पूरी किताब सेकेंडरी मटेरियल जो रेफरेंस बुक्स है उनको पूरा पूरा सॉल्व करने लग गए तो दोस्तों हज़ारों पब्लिशर है, लाखों क्वेश्चन है, कभी ख़त्म नहीं होगा। तो सेकेंडरी सोर्सेज का हमेशा एक डेफिनेट स्टार्ट और एक डेफिनेट एंड होना चाहिए, and it should be based on a trigger. आप उसको रोजमर्रा की जिंदगी में सॉल्व नहीं कर रहे हो, वो आप लोगों को ट्रिगर करना पड़ेगा। ट्रिगर करना पड़ेगा का मतलब क्या होता है, आपने एग्जाम दिया, आपको दिखा कि सब मल्टीपल एंगल्स मल्टीपल एंगल्स में इशू है, फिर आप अपने सेकेंडरी मटेरियल पे गए, तभी आप उस मटेरियल को यूज़ करेंगे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के लिए। तो ऐसे में मैंने क्या क्या बुक्स यूज़ की थी वो मैं आपको बताता हूँ। मैथमेटिक्स में मैंने यूज़ की थी ए दास गुप्ता। उसके अलावा स्टैंडर्ड जो टेक्स्ट सीरीज होती है, क्लासिकल टेक्स्ट सीरीज बोलते हैं, हॉलेनाइट, प्रीलैपको, प्रीलैपको के अंदर जो सिंपल वाली प्रीलैपको होती है वो गोवरोव के नाम से आती है। तो प्रीलैपको, Holleinight of higher algebra, S N Loni trigonometry और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की, जी एन बर्मन कैलकुलस की। ये पांच किताबें मैंने की थी अदर देन ए दास गुप्ता। ठीक है, तो ये चीज़ हो गई दोस्तों मैथमेटिक्स के अंदर। फिजिक्स के अंदर मैंने एच सी वर्मा के अलावा कुछ नहीं किया। इरोडो करने की कोशिश की थी मैंने दोस्तों, छः क्वेश्चन मैंने पहले छः क्वेश्चन किए इरोडो में, मेरे से एक भी क्वेश्चन नहीं हुआ। फिर मैंने चूज़ किया कॉन्फिडेंस और इरोडो में से किसको चूज़ करना चाहिए, मैंने कॉन्फिडेंस को चूज़ किया और इरोडो छोड़ दी। फिर भी दोस्तों मेरा फिजिक्स ओलंपियाड निकला था, तो आप ज़्यादा जज ना करें मुझे, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि भाई इरोडो भी करनी होती है, और बाकी आपके जो फिजिक्स के एडुकेटर्स बताए वो आप वैसा कर सकते हैं। केमिस्ट्री के अंदर दोस्तों मैंने केवल और केवल अपना कोचिंग मटेरियल किया और शॉर्ट नोट्स बनाए थे। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर शॉर्ट नोट्स बनाता था मैं। जब भी जिस भी टेस्ट में मैं कोई चीज़ भूल जाता था उसको शॉर्ट नोट्स में लिख लेता था। ऐसे मेरे शॉर्ट नोट्स है ना, पहले इतने थे, फिर इतने होते गए, फिर इतने होते गए, इतने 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 क्यों होते गए, क्योंकि पहले मुझे इतना याद नहीं रहता था, फिर मुझे इतना याद नहीं रहता था, फिर मुझे इतना याद नहीं रहता था, इवेंचुअली मुझे सब याद रहने लग गया था। ठीक है, आपको उसका रिजल्ट पता ही है। और केमिस्ट्री के अंदर दोस्तों जब मेरा केमिस्ट्री ओलंपियाड में स्टेज वन और स्टेज टू क्लियर हो गया था, स्टेज टू क्लियर होने के बाद जब मैं कैंप जा रहा था ना, तब मैंने जेडली, I L फिनार और एटकिंस थी एक बुक है ना, क्लेडन एक बुक थी, उसमें से कुछ कुछ चीज़ें की थी, और एक और बुक थी केमिस्ट्री के अंदर, फिजिकल केमिस्ट्री के अंदर, जिसमें एम सी क्यूज बहुत आते हैं, आर सी मुखर्जी और मैकमरी। ये बुक मैंने सॉल्व की थी। बट दोस्तों ये मैं खुद से जनरेट नहीं कर रहा हूँ, खुद से नहीं ढूंढ रहा हूँ, मेरे टीचर्स ने जो बहुत सुपर सॉलिड एडुकेटर्स थे, जिन्होंने मुझे हेल्प की टॉप फिफ्टी में रैंक लाने के लिए, उन्होंने मुझे इन बुक्स के नाम बताए थे। तो दोस्तों ये मेरी स्ट्रेटेजी थी। बाकी रिवीजन में क्या करना होता है वो सब अलग वीडियो में बताया जाएगा, इसमें नहीं बताया जाएगा। इसमें केवल ये बता रहा हूँ कि कौन कौन सी बुक यूज़ करनी होती है। इंपॉर्टेंट बात ये होती है एग्जीक्यूशन शुड बी एक्सेलेंट, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो गया दोस्तों। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, because sharing is caring. Let's crack it.